को क्लास में बताया गया था कि 12 घंटे के अंतराल में 11 बार होती है। ख्याल है? 12 घंटे के अंतराल में कितनी बार होती है? हर घंटे में एक बार। तो 12 घंटे में 12 बार, लेकिन नहीं 11 बार। क्यों 11 बार होती है? क्योंकि 12 से 1 के बीच में दोपहर में और 12 से 1 के बीच में रात में ज़ीरो डिग्री की ओवरलैपिंग नहीं होती है। तो मतलब क्या हुआ, 12 घंटे में कितनी बार? 11 बार। 12 घंटे में, तो आप लोग लिखोगे कि 12 घंटे में 11 बार। तो देखो यहाँ कितना पूछा है बेटा आपसे, 108 ना। अब ये बताओ 12 में किस नंबर से मल्टीप्लाई करने पर 108 आएगा? 9 से। आपने जब यहाँ 9 से मल्टीप्लाई किया तो आपको यहाँ भी क्या करना होगा, 9 से मल्टीप्लाई कर देना होगा। तो 11 नवा निन्यानवे, तो 108 घंटे में कितनी बार होगा? निन्यानवे बार होगा। ऐसे भी प्रश्न आप लोगों से पूछा जाएगा। तो आखिर आप लोग नॉलेज क्यों लेते हो? हम ताकि उसका उपयोग कर सकें ना, उन प्रश्नों का उत्तर दे सकें। तो इस तरह से प्रश्न भी आपसे पूछ देगा तो आप तभी बता पाओगे जब एग्जैक्टली प्रैक्टिस में रहोगे। अब चलो बोलो तुम लोग, बहत्तर घंटे में कितनी बार? बहत्तर घंटे में कितनी बार? ये बात हुई जो है भाई, बारह छके ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू, तो अलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, कितना बार? छाछठ बार, सिक्सटी सिक्स टाइम्स। क्लियर हो गया? चलो ये बात तो क्लियर हो गई आप लोगों की। हमने ये मान लिया, इसको मैं इरेज कर रहा हूं ना। चलो अब तुम लोग देखो, अब बात हुई जीरो डिग्री ओवरलैपिंग। अभी बताइए आप लोग जरा, चार, आठ से नौ के बीच में, आठ से नौ के बीच में जीरो डिग्री की ओवरलैपिंग, जीरो डिग्री की ओवरलैपिंग कब? आठ से नौ के बीच में जीरो डिग्री की ओवरलैपिंग कब?
तेजी ये होनी चाहिए, पढ़ने का मतलब तेजी यही होनी चाहिए। ये सबका हो गया, सबका आंसर आ गया। क्या बताया गया था आप लोगों को? देखो आठ से नौ बजे के बीच में कुछ नहीं करना था। क्या लिखना था आप लोगों को? आठ बजकर क्या लिखना था? अच्छा वो बन जाएगा इसका मतलब सेप ना, है? हाँ हाँ हैं, अच्छा सेप है ना, हाँ ठीक। अच्छा ये ज़्यादा बेस्ट ये होगा ना। अब क्या करें, यहाँ सिर्फ कर दें? कहाँ आया जी? अच्छा बनाना पड़ेगा तब आएगा। अच्छा बन गया ना, चलो सुनो ओके। अब हम लोग क्या करते हैं, देखो मैंने ये बताया था आप लोगों को कि ये ट्वेल्व हो गया और ये क्या हो गया सिक्स, ये क्या है थ्री, ये क्या है नाइन। तो जीरो डिग्री के ओवरलैपिंग के संदर्भ में ये बात हुई थी कि बारह से एक के बीच में, बारह से एक के बीच में ओवरलैपिंग नहीं होती है। तो मैंने कहा था जब जब आपको इसका आंसर देना होगा तो आप लोग क्या लिखेंगे, केवल आठ बजकर, ध्यान समझिएगा आप लोग, आठ बजकर क्या साठ बटे ग्यारह मल्टीप्लाई क्या बेटा, यही वाला नंबर क्या एट, तो सिक्सटी एट जा फोर एट्टी, फोर एट्टी को आप इसी अलेवन से डिवाइड कर दिए होंगे, यही नहीं किए होंगे आप लोग। तो क्या आया, अलेवन फोर जा फोर्टी फोर, ये आ गया, अलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, कितना आ गया सात। तो आपका आंसर आया होगा आठ बजकर क्या बेटा? तैतालीस forty three whole seven upon क्या? अलेवन क्या? मिनट। ये आंसर कितने लोगों का आया है? ये आंसर कितने लोगों का एग्जैक्टली आया है? जिनका नहीं आया है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अब आप लोग हेडिंग दीजिए 180 डिग्री की ओवरलैपिंग। आप लोग हेडिंग दीजिए 180 डिग्री की ओवरलैपिंग। 180 डिग्री की ओवरलैपिंग। सुनो, इसको अदर नाम से भी जानते हैं। 180 डिग्री की ओवरलैपिंग कहते हैं या एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में। क्या? एक दूसरे से, एक दूसरे से विपरीत दिशा में या अपोजिट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में। या और क्या कहते हैं इसको हम? और कह सकते हैं एक दूसरे से थर्टी मिनट की दूरी पर। ये तीनों चीज हो सकता है। 180 डिग्री की ओवरलैपिंग मतलब 180 डिग्री का फॉर्मेशन, या एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में, या 30 मिनट की मैक्सिमम दूरी पर दो सुइयों के मध्य, जो दोनों सुइयां आपकी हैं आवर एंड मिनट हैंड, इनकी मैक्सिमम दूरी कितनी होती है? 30 मिनट कितनी होती है? 30 मिनट की। ये तीनों नाम से आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं। अब आपको बताना है कि 180 डिग्री की ओवरलैपिंग पूरे घड़ी में आप लोग जब टाइम देखते होंगे तो एक ऐसा समय आपको दिखता होगा जहां बिना दिमाग लगाए आप बता सकते हैं कि हाँ दोनों ही घड़ियां एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में हैं। वो टाइमिंग क्या है? वो टाइमिंग क्या है? वो टाइमिंग क्या है? वो टाइमिंग क्या है? क्या है एग्जैक्टली? केवल तीन पैंतालीस नहीं बेटा, तीन पैंतालीस पे नहीं होगा। तीन पैंतालीस जब दिखाओगे ना तो घंटे वाली सुई तीन से चार के नजदीक जा रही होगी।
जब 345 अब दिखाओगे तो 45 मिनट जब तक जाएगी मिनट वाली सुई, तब तक घंटे वाली सुई भी क्या होगा? तीन से खसक के कहाँ जा रही होगी? चार के नज़दीक जा रही होगी। केवल एक टाइमिंग है क्या? छह बजे एग्जैक्टली। क्या टाइमिंग है? एग्जैक्टली छह बजे। क्या बजे? एग्जैक्टली छह बजे वो टाइमिंग है जब घड़ी में, तो समझना देखो, जब घड़ी में छह बज रहा होगा उस समय क्या होगा देखो, ये एग्जिट टाइमिंग है घड़ी का। इस समय क्या हो रहा है देखो, इन दोनों के बीच 180 डिग्री की ओवरलैपिंग है, 30 मिनट की मैक्सिमम दूरी पे हैं और एक दूसरे से क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में है। इसी को बोलते हैं 180 डिग्री की ओवरलैपिंग। क्या बोलते हैं? 180 डिग्री की ओवरलैपिंग। ध्यान देना, ये ठीक छह बजे हो रही है, मतलब टाइमिंग किसकी है? पांच से छह की टाइमिंग है। किसकी टाइमिंग है? पांच से छह की। इसका मतलब ये हुआ कि छह से सात वाले बीच में 180 डिग्री वाली ओवरलैपिंग नहीं होगी। क्या होगा? नहीं होगा। ये हो गया नौ, ये हो गया दस, ग्यारह, एक, दो, तीन, चार। अब जरा समझना, तो आप लोग लिखिए, ध्यान देना, हर एक घंटे में, हर एक घंटे में 180 डिग्री की ओवरलैपिंग एक बार होती है, लेकिन 6 से 7 का जो ये एक घंटा है इसमें 180 डिग्री की ओवरलैपिंग नहीं होती है। तो हर एक घंटे में एक बार होती है तो 12 घंटे में 12 बार होनी चाहिए, लेकिन चूंकि एक घंटे में नहीं होती है तो 12 घंटे में कै बार होगी? ग्यारह बार। लिखिए आप लोग, 12 घंटे में 180 डिग्री की ओवरलैपिंग, 12 घंटे में 180 डिग्री की ओवरलैपिंग 11 बार होती है। तो 24 घंटे में 22 बार। Very good, and so on. अब उम्मीद है आप लोग निकाल लेंगे ना। चलो अब ध्यान दीजिएगा आप दूसरी बात, कंफर्म हो गया 12 घंटे में 11 बार, 24 घंटे में 22 बार, तो बाकी लोग निकाल लेंगे आराम से। अब इसमें देखो, जब 6 से 7 के बीच में आप लोग पढ़े थे जीरो डिग्री ओवरलैपिंग वाले में कि 12 से 1 के बीच में नहीं होता था, तो हम लोग 12 को क्या माने थे? बेस माने थे। 12 हम लोग क्या माने थे? अब यहां जब 6 से 7 के बीच में नहीं हो रहा है तो हम लोग बेस किसको मानेंगे? हम लोग बेस किसको मानेंगे?
हम लोग बेस, हम लोग बेस मानेंगे किसको बेटा? छह हमारा बेस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? छह हमारा बेस होगा। और जब छह हमारा बेस होगा तो अब हम यूनिटों की संख्या कहां से काउंट करेंगे? छह को जीरो मान के करेंगे। जैसे हम बोले आप लोगों से प्रश्न मेरा होगा, अब मेरा एक प्रश्न होगा, मेरा प्रश्न होगा ये कि बताइए आप लोग 10 से 11 के बीच 180 डिग्री की ओवरलैपिंग कब होगी? अब ध्यान दीजिएगा आप लोग, तो हम वही बात हम लोग करेंगे, लिख लेंगे दस बजकर, क्या लिखेंगे बेटा हम लोग? दस बजकर, दस बजकर और क्या साठ बटे ग्यारह जो बेस हम लोगों का है वो फिक्स रहेगा। क्या रहेगा? जो बेस है वो फिक्स रहेगा। साठ बटे ग्यारह मल्टीप्लाई, अब ध्यान दीजिएगा आप लोग, ये हमारा बेस है, इसी बेस में हम मल्टीप्लाई करते हैं किससे? यूनिटों से। और यो यूनिट कहां से गिनेंगे हम लोग? यहां से गिनेंगे, इसको मान लेंगे जीरो, ये क्या हमारा हो गया अब जीरो। यहां से कहां तक गिनेंगे? दस तक, तो जीरो एक दो तीन चार। तो यहां मल्टीप्लाई किससे करेंगे बेटा? मल्टीप्लाई करेंगे फोर से, तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, दो सौ चालीस को क्या करेंगे? ग्यारह से डिवाइड कर देंगे, तो ग्यारह दूना बाईस, दो ग्यारह एक कम ग्यारह क्या आ गया बेटा? नौ। तो आपका आंसर आ गया दस बजकर इक्कीस सही क्या नौ बटे ग्यारह पे वो टाइमिंग होगी जब दोनों सुइयां एक दूसरे से क्या करेंगी, या तो एक दूसरे के अपोजिट होंगी, या 180 डिग्री का एंगल फॉर्म करेंगी, या एक दूसरे के, एक दूसरे से 30 मिनट की अधिकतम दूरी पर होंगी। तो आप लोगों को फार्मूला क्या बनाना है, वही 60 अपन अलेवन तो सेम रखना है, केवल क्या करना है, जहां आप लोग 12 से काउंटिंग कर रहे थे, अब काउंटिंग कहां से करना आप लोगों को है, 6 से करना है। 6 क्या हो जाएगा, जीरो, क्या हो जाएगा, जीरो। जीरो से करके आप लोग काउंटिंग करोगे, आंसर निकालोगे। इसको फिर से उतारिए आप लोग, तो अगला क्वेश्चन दें आप लोगों को।
किसी को डाउट हो तो पूछ सकता है वो। ये बात सबको समझ में आ गई? अगला क्वेश्चन दिया जाए। नेक्स्ट हो गया ना? यहाँ करना पड़ेगा। हो गया ना? चलो। अब ध्यान दीजिए, आप लोग जरा क्वेश्चंस कीजिए, मैं दे रहा हूँ। क्वेश्चंस क्या दिया था पहले आप जो है? दस से ग्यारह था, क्या था? दस से ग्यारह। अब निकालिए आप लोग। दो से तीन के बीच दोनों सुइयां कब एक दूसरे के अपोजिट होंगी। अपोजिट मतलब विपरीत होंगी। अपोजिट मतलब देखो, प्रश्न आपसे ऐसे भी पूछ सकता है, आपसे 180 डिग्री के ओवरलैपिंग नहीं कहा, मगर पूछा वही चीज है क्या? एक दूसरे के अपोजिट मतलब क्या? हाँ, तो ध्यान देना है लैंग्वेज। नहीं नहीं, तीन नहीं, जो आप लिखा ना, ये जो लिखते हो आप दो बजकर, तो हम वहां से दो तक जाएंगे, तीन नहीं, दो से तीन के बीच में है ना, तो हम तीन को काउंटिंग नहीं करेंगे, केवल जिसको लिखते हो वहीं तक हमें जाना होता है। जैसे मैंने लिखा, मैंने लिखा दो बजकर, दो बजकर साठ बटे ग्यारह मैंने लिखा बेटा, तो अब हम छह से दो तक जाएंगे, तो छह से बारह का मतलब छह और दो आठ, यहां क्या मल्टीप्लाई करेंगे? आठ से मल्टीप्लाई करेंगे। आठ से मल्टीप्लाई कैसे करेंगे अभी बताते हैं हम।
देखो, अब समझो, ये बारह था, ये क्या हो गया? छः। तो मैंने आपसे ये कहा था कि ये हमारा बेस होगा। ये हमारा क्या होगा बेटा? ये है बेस, और छः है तो ये सात होगा, ये आठ होगा, ये नौ होगा, ये दस होगा, ये ग्यारह होगा, ये एक होगा, ये दो होगा, ये तीन होगा, ये चार और ये पाँच। अब जरा यहाँ से आपने लिखा है दो बजकर, जरा यहाँ से दो पर जाओ तो ये तो ज़ीरो हो गया ना, ये क्या हो गया? तो zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, दो आ गया तो एट आ गया हमारा। तो लिख देंगे साठ बटे ग्यारह गुड़ते आठ, तो छः बाटे अड़तालीस। तो करना क्या बेटा, चार सौ अस्सी को क्या करना आप लोगों को, ग्यारह से डिवाइड कर देना है। दिख रहा है ना सबको? तो चार सौ अस्सी से अलेवन फोर जा फोर्टी फोर, अलेवन थ्री जा थर्टी थ्री ना। तो क्या हो गया बेटा, आ गया दो बजकर कितना जी, तैंतालीस, जो आप लोग निकाले हैं तैंतालीस बजकर सात सात तैंतालीस सात बटे ग्यारह। तो ये जिन लोगों का भी आंसर आया हुआ है वो क्या है, करेक्ट है। तो हम तो बताए थे ना कि छह को बेस मान के यहाँ काउंटिंग करते हैं, क्योंकि इस वाले इंटरवल में ओवरलैपिंग नहीं होती है। तो जिस इंटरवल में ओवरलैपिंग नहीं होती है उसी के छोटे नंबर को बेस मान करके हम काउंटिंग करते हैं। क्या करते हैं, उसी को बेस मान करके हम काउंटिंग करते हैं। बात समझ में आ गया? चलो अगला क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और लिखिए फट से आप लोग इसका, तो आगे फिर चला जाए। लिखिए आप लोग, पांच से छह के बीच में, पांच से छह के बीच में वो कौन सा समय होगा जब दोनों सुइयां एक दूसरे से, जब दोनों सुइयां एक दूसरे से मिनटों की अधिकतम दूरी पर होंगी, मिनटों की अधिकतम दूरी पर होंगी। अधिकतम कब होगा बेटा? एग्जैक्टली छह बजे। मतलब क्या बोलेंगे आप, पांच बजकर साठ मिनट। क्या बोलेंगे? पांच बजकर साठ मिनट जीरो सेकेंड।
आपसे ये भी आ जाए यदि तो आप बोलोगे पांच बजकर साठ मिनट जीरो सेकेंड पर क्या होगा, दोनों सुइयां मिनटों की, सुनो अब उसने तीस मिनट नहीं कहा, कहा मिनटों की अधिकतम दूरी पर। तो किन्हीं भी दो सुइयों के मध्य मिनटों की अधिकतम दूरी का मतलब क्या होता है, थर्टी मिनट की दूरी होती है। क्या होती है, थर्टी मिनट की दूरी होती है। बात क्लियर हो गया? तो ये हो गया बेटा आप लोगों का 180 डिग्री की ओवरलैपिंग। ये बात सबको समझ में आ गया? आगे लिखिए आप लोग, 90 डिग्री की ओवरलैपिंग, 90 डिग्री की ओवरलैपिंग। 90 डिग्री की ओवरलैपिंग। अब जरा समझिए आप लोग, ये जो 90 डिग्री की ओवरलैपिंग को हम लोग और क्या कह सकते हैं, दोनों सुइयों का एक दूसरे से लंबवत होना। क्या होना? दोनों, लिखिए आप लोग, दोनों सुइयों का एक दूसरे के लंबवत होना। और क्या कह सकते हैं, दोनों सुइयां 15 मिनट की दूरी पर, 15 मिनट की दूरी पर होना। बात वही है। तो इस तरह से प्रश्न भी आपके सामने आ सकता है, आपको जानना पड़ेगा कि ये भी लैंग्वेज आएगा, इसका मतलब वही बात है क्या, 90 डिग्री की ओवरलैपिंग। हाँ, आम, 90 डिग्री की ओवरलैपिंग मतलब when, uh, was time, uh, at which both hands is on perpendicular to each other, perpendicular to each other. तुम्हारा इंग्लिश मीडियम है क्या? एक दूसरे के परपेंडिकुलरली कब होंगी वो ना। तो अब जरा समझिए आप लोग, अब बताइए घड़ी के डायल में आपके सामने ये घड़ी का डायल है, हैं राइट 9 बजे, और बोलो, और बोलो, देखो ये बड़ा सा घड़ी सामने आ गया आपके ना। अब इसमें हम जो है बना रहे हैं, ये ट्वेल्व हो गया और ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, और ये बेटा नौ। देखो जब घड़ी में घंटे वाली सुई को आप लोग यहाँ प्लेस करो थ्री पे, और मिनट वाली सुई को आप लोग प्लेस करो कहाँ पता है? बताओ घड़ी में क्या बज रहा है? दोनों सुइयां एक दूसरे के परपेंडिकुलरली हैं कि नहीं हैं? तीन बज रहा है ना? दोनों सुइयां एक दूसरे के लंबवत हैं, 90 डिग्री का फॉर्मेशन हो रहा है। देखो एक दूसरे से 15 मिनट की दूरी पर भी हैं, हैं? चलो अब मैं इसी को और बता रहा हूं। पूरा क्या हो गया क्या? <laughs> हैं? अंडू कहाँ है बेटा? रीडो अंडू इधर है ना, अंडू आ गया। चलो यार, फिर इरेज, इरेज का मतलब हम तो केवल ये करना चाह रहे थे। अच्छा हाथ से कर लें। हम्म, अच्छा चलो ठीक है, सपोज करो ये घड़ी का शेप दिख रहा है तुम लोगों को ना, मैं फिर से अंडू कर लेता हूं ताकि वो चीज आ जाए आप लोग जो करना चाह रहे हो। देखो अब बताओ, मान लो सपोज कर लो, अब तुम लोग देखो, अब सपोज करो घड़ी में अब क्या बज रहा है, नौ बज रहा है। देखो तीन भी बज रहा है तब भी आपको दिख रहा है कि इनके बीच 90 डिग्री का फॉर्मेशन हो रहा है, और जब नौ बज रहा है तब भी क्या हो रहा है, 90 डिग्री का फॉर्मेशन हो रहा है ना। यस, तो इसका मतलब ये हुआ कि दो ऐसा टाइम नेचुरल दिख रहा है आपको जहां विदाउट दिमाग लगाए ये आप कह सकते हो कि तीन बजे और ठीक नौ बजे क्या 90 डिग्री की ओवरलैपिंग होती है। और जब ध्यान देना जहां आपको ओवरलैपिंग दिखती है इसका मतलब जस्ट अगला जो मोमेंट है वहां वो ओवरलैपिंग नहीं होगी। इसका मतलब क्या हुआ, अब जरा समझिए आप लोग।
अब ध्यान देना, इसका मतलब ये हुआ कि यदि इसको हम बना दें चार, ये हो गया पांच, तो तीन से चार के बीच ध्यान दीजिएगा आप लोग, और यदि नौ बजे हो रहा है तो यहाँ दस, यहाँ ग्यारह, ये एक, ये दो, ये सात, इसको हमने कर दिया आठ। ध्यान देना, तो तीन से चार और नौ से दस बजे के बीच 90 डिग्री की ओवरलैपिंग नहीं होगी। होगी लेकिन कितनी बार होगी? केवल 90 डिग्री की ओवरलैपिंग हर घंटे में दो बार होती है। ध्यान दीजिएगा, बाकी जगह आप लोगों ने पढ़ा जब जीरो डिग्री की वन एटी तो हर एक घंटे में एक बार, लेकिन जो 90 डिग्री की ओवरलैपिंग है हर घंटे में कितनी बार होती है? लेकिन तीन से चार और नौ से दस के बीच में कितनी बार होती है? केवल एक बार होती है। कितनी बार होती है? एक बार होगा, हर एक घंटे में दो बार। नियम था हर एक घंटे में दो बार, तो बारह घंटे में चौबीस बार, बारह घंटे में एक घंटे में दो बार, तो बारह घंटे में, लेकिन नहीं, उसमें दो घंटे ऐसे हैं जिसमें केवल एक बार होता है, तो या तो कह लो दस बार, इन दो को छोड़ दो, अब बचा दस घंटा, तो एक घंटे में दो, दस घंटे में बीस, बीस और ये एक इक्कीस और ये एक बाईस। लिखिए आप लोग, बारह घंटे के अंतराल में, बारह घंटे के अंतराल में 90 डिग्री की ओवरलैपिंग बारह घंटे में कितनी बार? बाईस बार। कितनी बार? तो चौबीस घंटे में कितनी बार? चौवालीस बार। चौवालीस बार। चौबीस घंटे में चौवालीस बार। अब ध्यान दीजिएगा, जहां जहां ओवरलैपिंग नहीं होती है या जितना होता है उससे कम होता है, हम उसको बेस मानते हैं। यहां दो इंटरवल है जहां 90 डिग्री की ओवरलैपिंग एक बार होती है। कौन कौन? एक तीन से चार और एक नौ से दस। तो यहां आपको दो बेस मिलेगा। क्या मिलेगा? दो बेस मिलेगा। एक बेस मिलेगा क्या? एक बेस मिलेगा तीन। एक बेस क्या मिलेगा? तीन। और यहां क्या बेस मिलेगा? नौ। क्या बेस मिलेगा? नौ। आपकी काउंटिंग वैसे ही करनी है। यहां जैसे मैंने आपसे क्वेश्चन दे दिया, सपोज कीजिए मैंने आपको क्वेश्चन दिया कि आप बताइए पाँच से छह के बीच में, पाँच से छह के बीच में 90 डिग्री की ओवरलैपिंग कब कब होती है ना। एक क्वेश्चन आपके सामने आ गया कि पांच से छह के बीच में 90 डिग्री की ओवरलैपिंग कब और कब होती है, तो आपको वैसे ही लिखना है। आप लिख लोगे क्या बेटा, पांच बजकर, क्या लिखेंगे, पांच बजकर आपको साठ बटे ग्यारह वैसे ही लगा देना है और मल्टीप्लाई करना है। अब चूंकि आपके पास दो बेस है, एक बेस क्या है तीन, एक बेस क्या है नौ, तो यदि आप तीन को बेस मानते हो तो तीन को बेस मान के कहां तक गिनना आपको है, गिनना पांच तक ही है आपको। तो कहोगे तीन तो हो गया हमारा जीरो, तो जीरो का मतलब एक दो, तो यहां क्या हो गया बेटा, दो से मल्टीप्लाई कर दिया। और दूसरा क्या होगा बेटा, वही होगा पांच बजकर, ध्यान देना, साठ बटे ग्यारह और मल्टीप्लाई, आपने एक जब लिख लिया तो इसी में केवल छह जोड़ देना, दो छोटा सुनो। अब यहां आ जाओ, यदि हम नौ को बेस लेंगे बेटा तो नौ हो गया जीरो, नौ क्या हो गया, हमें कहां तक गिनना है, पांच तक। तो देखो नौ से तीन पे आ जाएं, ये पूरा हाफ कितना हो गया, छह, गिन लो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, कितना आ गया, तो दो में छह जोड़ दो कितना आ गया, आठ, कितना आ गया, आठ। तो आपको यहां आठ से मल्टीप्लाई कर देना है। इसको आप लोग मल्टीप्लाई कर लीजिए, जो यहां आएगा बेटा इसका आंसर हो जाएगा, और जो यहां आएगा वो, तो देखो एक ही टाइम में पांच से छह बजे के बीच में दो टाइमिंग है, जब क्या होगा आपको नब्बे डिग्री का कोण बनता हुआ दिखाई पड़ेगा। अब इसको आप लोग सॉल्व कीजिए, फिर से आंसर लिखिए। It's clear, very good, समझ में आ गया काजल? हाँ, तो आपको ऑप्शन देगा दोनों का, हाँ दोनों ऑप्शन देगा। आप पेपर उठा के देखिएगा तो 90 डिग्री के ऊपर लैपिंग जब भी देगा तो दोनों ऑप्शन देता है, this and this, this and this, this and this, this and this, एक आंसर। अब मान लो एक ही ऑप्शन देगा, अब दोनों निकाल लेना, जो मैच करेगा उसको टिक कर देना, है कि नहीं? क्लियर? तो अगला मैं दो क्वेश्चन देता हूं, आप लोग जरा कीजिए फटाक से।
दो से तीन बजे के बीच, दो से तीन के बीच, नौ से दस के बीच। सबसे तेज कौन? आ गया। देखो बेटा, ध्यान दीजिएगा आप लोग, ये तो आप लोग आराम से कर लिए होंगे, कोई दिक्कत नहीं, इसका दो आंसर आ ही जाएगा। लेकिन जब नौ से दस या तीन से चार की बात करेगा बेटा तो ध्यान देना, जब नौ इसमें इन्वॉल्व है, नौ से दस के बीच तो हम ये क्या लेंगे? बेस नौ नहीं होगा, क्योंकि नौ से नौ ज़ीरो। नौ से शुरू करोगे, लिखोगे नौ बजकर नौ बजकर आपने साठ बटे ग्यारह लिखा, अब नौ हमें नौ से गिन के नौ तो नौ को नौ क्या ज़ीरो हो जाएगा वहीं पर तो खत्म हो गया वहीं पर। हम लेंगे तीन तीन से नौ का मतलब हमेशा नौ से दस या तीन से चार की बात होगा तो सिक्स आएगा, कितना आएगा? सिक्स आएगा। तो साठ बटे ग्यारह मल्टीप्लाई सिक्स लिख करके, क्योंकि यहाँ देखो नौ से दस के बीच में केवल एक ही बार होगा ना, देखो ये टाइमिंग है, क्या आ गया बेटा? थ्री सिक्सटी ग्यारह ना, ग्यारह तैंतीस कितना आ गया? ग्यारह दूना बाईस, मतलब बाईस का मतलब क्या? आठ। तो आपका आंसर आ गया नौ बजकर क्या बेटा? नौ बजकर बत्तीस सही आठ बटे ग्यारह मिनट। क्लियर हो गया बात? तो आज आप लोगों का क्लास यही, आज की क्लास यही समाप्त होती है, ठीक। कल की क्लास हम लोग इसके आगे जो है कंटिन्यू करेंगे।